जय हिंद दोस्तों, Indian Army के तरफ से आप सभी के लिए एक नई भर्ती आ चुका है और आप सभी को बता दें ये वैकेंसी ग्रुप सी पदों पर जारी किया गया है और इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन और इसमें टोटल जो है 110 आपका पोस्ट रहने वाला है। तो पोस्ट की संख्या इसमें काफ़ी अच्छा है, आप सभी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और इस भर्ती के अंतर्गत आप सभी को बता दें ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो अगर आप भी Indian Army में ग्रुप सी पदों पर जाना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस यानी कि यहाँ पे रक्षा मंत्रालय की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और जो आपका ये वैकेंसी है आप सभी यहाँ पर देखेंगे headquarter the infantry school Mhow के तरफ से जो है ये वैकेंसी निकल कर आया है। दोस्तों आप सभी को बता दें इसमें जो है दो जगह से वैकेंसी है। एक तो आप सभी यहाँ पर देखेंगे आपका एक जो भर्ती है द इन्फेंट्री स्कूल मोह के तरफ से और एक जो है the infantry school Belgaum Karnataka के तरफ से। तो आप जिस भी एड्रेस पर फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सबसे पहले यहाँ पे आप सभी देख लीजिए जो इसका फॉर्म है आपको ऑफलाइन आपको अप्लाई करना होगा, यानी कि जो आपका ये वैकेंसी है ये ऑफलाइन आपको अप्लाई करना होगा और इसके अंतर्गत ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखेंगे application duly completed in all respect along with a self addressed register envelope duly affixed with minimum R S पच्चीस postal stamp with all the यहाँ पे डॉक्यूमेंट। दोस्तों आप सभी को बता दें जब आप इसमें फॉर्म अप्लाई कीजिएगा उस समय अलग से जो है आपको एक इन्वेलप सेंड करना है और जिस पर पच्चीस रुपया का जो है पोस्टल स्टैंप लगा हो। तो ये जो है यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि अलग से इन्वेलप जो है फॉर्म अप्लाई करते समय आपको उसी में रखकर जो है सेंड करना है जिस पर पच्चीस रुपया का पोस्टल स्टैंप लगा हो। यहाँ पे ये वैकेंसी जो है दो जगह से निकल कर आया है। एक तो है the presiding officer civilian direct recruitment application scrutiny board the infantry school Mhow MP के तरफ से, और एक आप सभी यहाँ पे वैकेंसी देखेंगे the infantry school Belgaum Karnataka के तरफ से है। तो आप जिस भी पोस्ट पर फॉर्म अप्लाई करना यानी कि जिस भी एड्रेस पर फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उसी एड्रेस पर जो है आपको फॉर्म अप्लाई करके सेंड करना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं दो जगह से आपका ये वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि इसमें कौन कौन से पोस्ट है। तो जो आपका एमपी के लिए पोस्ट है यानी कि जो मध्य प्रदेश के लिए है, जो द इन्फेंट्री स्कूल मोह के तरफ से जो आपका वैकेंसी निकल कर आया है, आप सभी को बता दें इन दोनों वैकेंसी के लिए ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं टेबल वन में दिया गया है वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। तो ड्राफ्टमैन की इसमें वैकेंसी है जिसमें लेवल फोर का आपको सैलरी मिलेगा पच्चीस हज़ार पाँच सौ से, ग्रुप सी के अंतर्गत आपका ये वैकेंसी है। और यहाँ पे आप सभी देखेंगे ड्राफ्टमैन के लिए जो क्वालिफिकेशन है उसका डिटेल्स आप सभी को आगे बताएंगे। सबसे पहले भर्ती का डिटेल्स आप सभी देख लीजिए। स्टेनोग्राफर ग्रेड टू का यहाँ पे वैकेंसी है, इसके अलावा एलडीसी का वैकेंसी है।
और टोटल कितना वैकेंसी है इन्फेंट्री स्कूल मऊ के अंतर्गत वो भी आपको यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा सिविलियन मोटर ड्राइवर की आपका उन्नीस वैकेंसी है, कुक के लिए आपका इकतीस वैकेंसी है और यहाँ पे ट्रांसलेटर के लिए एक है और बार्बर के लिए एक है। टोटल जो आपका इन्फेंट्री स्कूल मऊ एमपी के लिए जो आपका वैकेंसी जारी किया गया है उसमें आपका टोटल वैकेंसी पैंसठ रखा गया है। और यहाँ पे पोस्ट का डिटेल्स आप सभी देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा पोस्ट आपका कुक ट्रेड में रखा गया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए जो आपका बेलगाम कर्नाटका की तरफ से वैकेंसी निकल कर आया है, इसमें जो टोटल पोस्ट है आपका छत्तीस रहने वाला है। और छत्तीस जो आपका पोस्ट है जिसमें एलडीसी के लिए आठ है, स्टेनोग्राफर के लिए दो है, सिविलियन मोटर ड्राइवर के लिए तेरह है, कुक के लिए बारह है और आर्टिस्ट या मॉडल मेकर के लिए एक है। तो इसमें टोटल छत्तीस है और इसमें टोटल जो है आपका पैंसठ वैकेंसी रखा गया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी एड्रेस पर फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो आप वहां पे जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोनों में से किसी भी जगह पर आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्वालिफिकेशन का डिटेल्स दिया गया है, तो यहाँ पे देख लीजिए। क्वालिफिकेशन की बात करें तो स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की जो आपका वैकेंसी है इसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए किसी भी बोर्ड से। अगर आप ट्वेल्थ पास है तो फॉर्म को फिल कर सकते हैं और इसमें आपका स्किल टेस्ट भी लिया जाएगा। इसके बाद एलडीसी के लिए भी ट्वेल्थ पास होना चाहिए। आप सभी को बता दें स्टेनोग्राफर और एलडीसी के लिए अगर आप सिंपली ट्वेल्थ पास है किसी भी बोर्ड से किसी भी सब्जेक्ट से तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और एलडीसी में आपका स्किल टेस्ट इसमें भी होगा जिसमें टाइपिंग टेस्ट पैंतीस वर्ड पर मिनट अगर आप करते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं इंग्लिश में करते हैं तो पैंतीस वर्ड पर मिनट और हिंदी में करते हैं तो तीस वर्ड पर मिनट। ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कौन से लैंग्वेज में करना चाहते हैं। सिविलियन मोटर ड्राइवर के लिए जो वैकेंसी है इसमें टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ यहाँ पे हेवी व्हीकल का जो है ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और दो ईयर का एक्सपीरियंस भी। तो इसमें तो ड्राइविंग लाइसेंस मांग लिया गया है। कुक के लिए टेंथ पास होना चाहिए और इंडियन कुकिंग के बारे में नॉलेज होना चाहिए। सबसे अच्छा पोस्ट आपको बताएं तो कुक ट्रेड है, क्योंकि इसमें किसी भी तरह के एक्स्ट्रा जो है क्वालिफिकेशन या सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया है। तो अगर आप सिंपली टेंथ पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ट्रांसलेटर के लिए भी ट्वेल्थ पास होना चाहिए और यहाँ पे अगर आप सभी देखेंगे प्रोफिशिएंसी इन हिंदी और सर्टिफिकेट इक्विवेलेंट तो विशारद भूषण या Covid diploma in computer application from a recognised institute. तो यहाँ पे डिप्लोमा इसमें मांगा गया है इन कंप्यूटर एप्लीकेशन में। तो अगर आपके पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। और यहाँ पे ट्रांसलेटर में जो है और ट्रांसलेटर रिलेटेड जो काम होते हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आप सभी देखेंगे बार बार की जो वैकेंसी है इसमें टेंथ पास आउट होना चाहिए और वन ईयर का एक्सपीरियंस इसमें मांग लिया गया है। और इसके अलावा ड्राफ्टमैन की जो आपका वैकेंसी है इसमें आप सभी देखेंगे टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ diploma in draftsmanship of a minimum duration of two years from a recognised institute. तो यहाँ पे ये बताया गया है कि ड्राफ्टमैन की जो भर्ती है इसमें डिप्लोमा होना चाहिए और वो दो साल का मिनिमम होना आवश्यक है। तो इसमें सबसे अच्छा पोस्ट की बात करें तो एक तो कुक हो गया आपका, इसके बाद आप सभी यहाँ पे एलडीसी और स्टेनोग्राफर इस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसमें अलग से कोई भी क्वालिफिकेशन नहीं मांगा गया है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे आप सभी का जो नेक्स्ट यहाँ पे होने वाला है ट्रेड टेस्ट और स्किल टेस्ट के बारे में जानकारी दिया गया है। तो इसमें ट्रेड टेस्ट भी आपका होगा, इसे आपको ध्यान में रखना है और ये मात्र एक क्वालिफाइंग नेचर है, यानी कि इसे केवल पास आपको करना होगा, किसी भी किसी भी तरह के नंबर इसमें नहीं मिलेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे एज लिमिट की जानकारी दिया गया है और ये एज जो है 25 जुलाई 2022 के अकॉर्डिंग आपका काउंट होगा। और यहाँ पे आप सभी को बता दें इसका लास्ट डेट भी 25 जुलाई 2022 रहने वाला है। तो इसमें एज की बात करें तो 18 से 25 जो है एलडीसी, ट्रांसलेटर, स्टेनोग्राफर और इसके अलावा ग्रेड स्टेनोग्राफर ग्रेड टू और बार्बर एंड कुक के लिए 18 से 25 और जो 18 से 27 एज है ये सिविलियन मोटर ड्राइवर, आर्टिस्ट या मॉडल और इसके अलावा ड्राफ्टमैन, ये तीन पोस्ट के लिए 18 से 27 है और बाकी पोस्ट के लिए 18 से 25। रिलैक्सेशन आपको एस सी एस टी को पाँच बरस और ओबीसी को तीन बरस गवर्नमेंट रूल के अनुसार देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे फी की बात करें तो पचास रुपया आपका एप्लीकेशन फी है, जो कि आप सभी इंडियन पोस्टल ऑर्डर के थ्रू या डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू जो है इनके फेवर में कर सकते हैं। जिस भी आप इन्फेंट्री स्कूल के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उनके फेवर में पचास रुपया का आपको पेमेंट करना है, जो कि डिमांड ड्राफ्ट या इंडियन पोस्टल ऑर्डर के थ्रू कर सकते हैं। दो तरीका यहाँ पे दिया गया है, आप अपने अकॉर्डिंग जो भी तरीका आपको अच्छा लगे आप सभी पेमेंट कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों एस सी एस टी को इसमें पेमेंट नहीं लगेगा, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद यहाँ पे आप सभी देखेंगे इसकी जो लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई का 25 जुलाई 2022 रहेगा और इसकी फॉर्म जो है 18 जून से शुरू होने वाला है। और क्लोजिंग डेट आप सभी यहाँ पर देखेंगे इन सभी स्टेट के लिए जो है 5 अगस्त 2022 रहने वाला है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के ये सभी स्टेट है तो इन्हें जो है थोड़ा ज़्यादा समय दिया गया है और बाकी स्टेट के लिए 25 जुलाई 2022 लास्ट डेट है और 18 जून से आप सभी इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। इसके बाद स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की देखेंगे तो इसमें जो है आपका यहाँ पे प्रश्न आप सभी देख सकते हैं, डेढ़ सौ प्रश्न रहेंगे, डेढ़ सौ नंबर का, दो घंटा समय दिया जाएगा। और ये general intelligence and reasoning, general awareness, general English, numerical aptitude, इन सभी से जो है आपका प्रश्न रहने वाला है और ये प्रश्न इंग्लिश या हिंदी दोनों लैंग्वेज में आप सभी को देखने को मिलेगा। इसके बाद सिलेबस आप सभी यहाँ पर देख लीजिए, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे एक बार सिलेबस चेक कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो है इसमें सभी चैप्टर का नाम दिया गया है।
इसके बाद दोस्तों आप सभी यहाँ पर देखेंगे और काफ़ी सारे इसमें जानकारी आपको देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये इसकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन है। एक बार आप सभी इस नोटिफिकेशन को चेक कर लीजिएगा फॉर्म अप्लाई करने से पहले, क्योंकि इसमें कंप्लीट जानकारी आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये रहा इसकी जो फॉर्म है, आप सभी देख सकते हैं एप्लीकेशन का जो आपका फॉर्म है, इसी फॉर्म को जो है आपको सेंड करना है और फिल करके। तो ये जो है इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यहाँ पे देख लीजिए, इसमें जो है काफ़ी आसान है, आप सभी आसानी से फिल कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पर देखेंगे रेफरेंस, न्यूज़पेपर, एडवर्टाइजमेंट नंबर और डेट। तो दोस्तों अभी आप फॉर्म अप्लाई नहीं कीजिएगा, क्योंकि आने वाले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में इसका फुल नोटिफिकेशन आने वाला है जो कि 18 जून को आएगा। तो उस दिन आपको पता चलेगा कि एडवर्टाइजमेंट उसका नंबर क्या है और न्यूज़पेपर एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर रहेगा। और एडवर्टाइजमेंट नंबर के लिए आपको जो है अभी रुकना है, क्योंकि 18 जून को जब एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर आएगा तो उसमें एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको देखने को मिलेंगे। तो ये फिल करना जरूरी है, तभी आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो दोस्तों 18 जून तक आप सभी वेट कीजिए, उसके बाद आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे दो एड्रेस है, आप अपने अकॉर्डिंग जिस भी इन्फेंट्री स्कूल में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। यहाँ पे आपको फोटो लगाना है, full name, father's name, date of birth और age as and last date, यानी कि लास्ट डेट तक आपका एज कितना हो जाएगा। तो 25 जुलाई 2022 इसका लास्ट डेट है, तो उस डेट तक आपका जो है कितने ईयर्स, कितने मंथ और कितने दिन एज होगा ये आपको मेंशन करना है। 25 जुलाई के अकॉर्डिंग जो है आपको यहाँ पे एज लिखना है कि 25 जुलाई तक आपका एज कितना होगा, आपका कैटेगरी क्या है और इसके अलावा नेशनलिटी, रिलीजन, ये सभी फिल करना है। मोबाइल नंबर, एड्रेस और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में टेंथ का, ट्वेल्थ का आप सभी यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग, बोर्ड और कितना मार्क्स आपका आया है, डिवीजन क्या है, तो ये सभी आपको यहाँ पे फिल करना है। तो दोस्तों इसमें जो है आप सभी को बता दें वन सेल्फ एड्रेस्ड जो है आपको एक 25 रुपया का जो है इन्वेलप अलग से सेंड करना होगा और साथ ही साथ 50 रुपया जो है आपको पोस्टल ऑर्डर के थ्रू जो है आपको पेमेंट करना होगा। तो दो तरीके से आप पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताए हैं। तो ये जो है आपको फॉर्म फिल करके सेंड करना है। जब इसका फुल नोटिफिकेशन आ जाता है तो आप सभी को हम बताएंगे कि कैसे फॉर्म आपको फिल करना है, क्योंकि अभी एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है मुझे भी नहीं पता है और आपको भी नहीं पता है, तो इसलिए अभी आप सभी इस फॉर्म को फिल नहीं कीजिएगा। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।